नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आज से श्वागत है आपका आमारे यूटीब चैनल पर उम्मीद है आप लोग सब अच्छे ही होंगे और अच्छे से सब करिया चल रहा होगा अमेसे के तरह दोस्तों आज के इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ एक बहुत ही अच्छा गाना है बॉलिबूर्ट सोंग आप कह सकते हैं गजल टाइप का वो थोड़ा सा है हम तेरे सहर में आये हैं मुसाफिर के तरह इस तरह के से कुछ सोंग के बोल है जो गजल है आगर आप सर्च करेंगे यूट्यूबर तो आपको मिल जाएगा आप इसको सुन सकते हैं उसमें जो पैटर्न जो बजाया गया है जादा डिफिकल्ट तो नहीं है लेकिन उसके लिए काफी रिक्वेस्ट आ रहे थी उसमें जो उठान है वो उठान जब भी उठाया जाता है तो कई सारे गानों में गजलों में उसका प्रियोग होता है जियान से देखिए, बेज सेम बजाया जाएगा, उठान जो है, उठान को बजाने की टेक्निक है, किस तरके से आपने बजाना है, सब आपको इस्टे बाई इस्टे बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो चलिए इस्टार्ट करते हैं, अगर आप अभी चैनल पर नहीं है को यह सी अभला, जैसे की … इस तरह की से ठेका है, थोड़ा सा वेश्टाथ है का पार्ट आप म्यूजिक पार्ट में बजा सकते हैं अलग-अलग टाइप से बजाया गया है क्योंकि इसमें कई सारे गजलें गाई वी है अलग-अलग-अलग मतलब उस्ताव दूने गाई वी है आप अगर सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा इसमें जैसे एक म्यूजि करते हैं जो श्टार्टिंग वाला बोर है किस तरी के से जैसे गजल श्टार्ट होगी हुं दो बार ताता आएगा ठीक है अब तकीड़ तकीड़ को बजाने के जो टेक्निक है वो थोड़ा हटके है वो आपने कैसे बजाना देगे मैं थाड़ बताऊंगा आपको ठीक है जैसे कि अब यहां पर जो खाली पाट है, यह जल जिसे आपको कोई बताएगा नहीं, मतलब होता क्या है, जैसे कि तकिट तकिट हमेंने बजायाएगा, अगर हम एसा करेंगे तो गड़बड हो जाएगा, नहीं, करना क्या है, वो थोड़ा सा मतलब रुक के आया हुआ है, ठ ठीक है तकेट तकेट जो है जिसके ता ता एस तकेट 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 एसा लिखा है ना ता एस तकेट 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 तो वो एस क्या है वो हमने पॉस रखना है वहाँ पर थोड़ा सा पॉस रखना है तो उस पॉस के लिए आप क्या कर सकते हैं इस तरीक से ताले बजा सकते है आइसे मतलब वो थोड़ा सा पॉस हो के वहां पर रुका हुआ है वह वाला पार्ट अपने अगर आप क्या करेंगे एक साथ बजाएंगे नहीं से तो गड़बड़ तभी हो गड़बड़ होता है ना तकेट तकेट लेकिन क्या करना है इस तरह किसे आपने बजाना है एक बार लाश टाइम फिर से देख लें क्या मैं कहना क्या चाह रहा हूँ ठीक है जैसे कि इस तरह किसे आपने करना है ठीक है शुरू में क्या था यह बार बार बजाया गया है और कई गानों में यह बजाया जाता है method बजाने का यही है ठीक है शुरू में जब आप practice करेंगे तो कैसे करना है आपने इस तरह किसे करेंगे तो आपको समझने आ जाएगा बोल देखने किस तरह किसे बजाया जा रहे है ठीक है इस तरगे से बजाए जाएगा आगे का ठेका क्या है वो भी सासा आपको बता दे तुम ठेके की बोल देख लें किस तरगे से बजाए जाएगा ठेक है ठेके कैसे बजाना है दी को सिलिप किया ठेके दी को सिलिप किया और दा को जंप किया चाटे पर यहीं चलता रहा ठेक है ठेके को जो ही चिप का आगे लेना है इस तरीक से शुरू वाला जो दी है वो सिलिप करना है ठेके को फिर जंप करना है ठेके फिर जो दूसरा वाला दी है वो पीशे ऐसे ठेक है दोबारा देखें ती दा दी त ती त लास्ट वाला जो दी है वो सिंपल दिया जा रहा है शुरू वाला देखेंग फिर तीसरा वाला दी प्लेन और फिर जो लास्ट वाला है वो भी सिंपल दी ठेक है ऐसे? समझ गए इस तरह किसे आपने इसको बजाना है दुबारा देख रहें गवाद कम्प्लिट इसके बाद एक परकार आपने बजाना है जैसे कि इसका आप परियोग कर सकते हैं ये बहुत अच्छा बजाया गया है जैसे कि बोट गजलों में इसका परियोग होता है इसके बोलना है दुबारा देखें एक बार फिर से देखें बिल्कु चुरूमें धी सिलिप किया इस तरीक से इस तरीक से इस तरीक से यहाँ पर वेट डालना है फिर बजाना इसे धित दा ऐसे धित दा जो है ऐसे बजेगा ठीक है और धी जो है ऐसे यह वाला साउंड आना ची है तो कैसे धित दा धित ता धित तक फिर तक साइड में फिर दुबारा देखें धित अफित अफित अजित समझ गय कि वाला बोल है इस pitch वेटम का पर आपको और बता अब वो आपने कैसे बजाना है ठीक है देखते हैं western वाला प्रकार आपने किस तरीक से बजाना है इसको आप music part में बजा सकते हैं ठीक है इसके बोला है तरीक है बाग सिमपल लगावा अब बोल ठीक है देखें दी शुरूअला यो धी है वो अब सिमपलै ठीक है एसे ता के साथ कंदेख करना है जैसे के दी ते ग दा त त टी ग ग ग इस वाली ओंगीशे ठी घ था ये ख को सिलिट करना है ती त फिर त अजय दो तब जाएगा है जो आपने कह कह धाना है दूसरी साथ नहीं करन आ इस वाले ताके साथ हुआ का गारेट गल में सिंगल ना बजाएं ठीक है फिर अच्छा लगे गए ठीक है ठीक है तो इस तरीक से आपने इसको बजाना है मैं थोड़ा सा आपको बजा के दिखा देता हूँ आपने किस तरीक से इसको बजाना है ठीक है जैसे के हुआ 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 के साथ हुआँ आप्स मतलब इस तरीक से आप इसको बजा सकते हैं और ढोल पर भी लगवांगे से में बजाए जाएगा उंगली आपने टिकानी नहीं कहरवा बोल जो है टाकिट अटाकिट वाले बोल से मैं से बजाए जाएगे से उसे पुंगली टिकानी नहीं है उमीद है आप इसको अच्छे से प्रयोक करें गाना सुने और जो ये उठान था इसको लेगे जो भी की confusion थी वो जरूर दूर भी होगी तो अच्छे से इसका रियाज करें मिलते हैं next वीडियो में तब तक के लिए अच्छे से रियाज करते रहें, comment जरूर करें आगे आपको कैसे lesson चाहिए चैनल पर नए हैं तो subscribe जरूर करें और वीडियो को लाइक तो आपने इस्टार्ट में करी दिया होगा अगर नहीं किया है अभी तक भी तो जरूर कर दें तब तक अपना ध्यान रगें मिलते हैं next वीडियो में, thanks for watching, bye bye take care